John Abraham की फिल्म मद्रास कैफे को लेकर कई पॉलिटिकल पार्टीज और कुछ ऑर्गेनाइजेशंस ने सवाल उठाए हैं। इन ऑर्गेनाइजेशंस का आरोप है कि इस फिल्म में LTTE को बैड लाइट में दिखाया गया है और फिल्म से जुड़ी कुछ तस्वीरें जो सामने आई हैं जो इस तरफ इशारा भी कर रही है कि ये फिल्म श्रीलंकन सिविल वॉर और उनके LTTE के लीडर प्रभाकरन की लाइफ पर बेस्ड है। इन दोनों तस्वीरों को ध्यान से देखिए। एक है फिल्म में रोल प्ले कर रहे एक्टर अजय रत्नम की तस्वीर और दूसरी तस्वीर है LTTE chief Prabhakaran की। फिल्म मद्रास कैफे के कैरेक्टर और LTTE के लीडर की इन्हीं सिमिलैरिटीज की वजह से फिल्म के खिलाफ लोग बात कर रहे हैं। लेकिन अब जॉन अब्राहम ने इस पूरे इशू पर अपना क्लैरिफिकेशन zoom को एक्सक्लूसिवली दिया है।
We are conscious citizens of the country और हम लोग बहुत ही कॉन्शियस हैं और हमने ये फिल्म प्रो या एंटी कोई ग्रुप नहीं, उसके खिलाफ कुछ नहीं किया है। तमिलनाडु में थोड़ा सा प्रॉब्लम था जहाँ पे उन्होंने कहा कि ये काफ़ी सेंसिटिव है कि आपने कुछ एंटी दिखाया है, एक रेबल ग्रुप के एंटी। तो ऑन the contrary मैंने फिल्म को तमिल में डब किया है और वहाँ चेन्नई गया था उसको लॉन्च करने के लिए, सिर्फ लोगों को बताने के लिए कि ये तमिल में मैंने इसलिए डब किया है कि बहुत ज़रूरी कि आप लोग देखें इसको और आप लोग समझें कि क्या हुआ था आपके हिस्ट्री में in the 80s, in the 90s, जिसकी वजह से आज आपकी जो पूरी पॉलिटिकल हिस्ट्री है वो चेंज हो चुकी है। तो वो दिखाया हम लोगों ने इसमें।
john Abraham अपनी इस फिल्म को डिफेंड कर रहे हैं और साथ ही सभी से रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं कि पहले फिल्म देखें और अगर उसके बाद भी उन्हें किसी इशू पर ऑब्जेक्शन है तो उनसे बात करने के लिए वो तैयार हैं। For Salma Khan, Zoom, Mumbai.